Hello everyone, welcome to Selenium tutorial. हमने अभी तक देखा कि selenium में हम कैसे डिफरेंट यूआई ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सकते हैं। हमने ये भी देखा कि यूआई ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के डिफरेंट डिफरेंट तरीके और different type of UI operations. हमने ये सब परफॉर्म किया मोस्टली मेन मेथड java के थ्रू, या फिर हमने TestNG भी यूज़ की टेस्ट केसेस को ट्रिगर करने के लिए। लेकिन आप अगर ये देखें कि हमने हमेशा एक्लिप्स को यूज़ किया है ट्रिगर करने के लिए, या आप इसको कमांड लाइन से भी कर सकते हैं। तो ये दोनों जो वेज है ट्रिगर करने के लिए, ये तो फिजिबल नहीं है। ये फिजिबल इसलिए नहीं है क्योंकि आपको पूरा एक एग्जीक्यूशन एनवायरनमेंट नहीं मिल रहे। तो अगर आपको एग्जीक्यूशन एनवायरनमेंट चाहिए जिसमें लॉग्स, आपके जो स्क्रीनशॉट्स या कुछ भी आपका बिल्ड्स कैसे ट्रिगर हो रही है, आप आपके सूट्स कैसे ट्रिगर कर रहे हैं ग्रिड को हैंडल करने के लिए, ये जब सेटअप होता है वो एक बिल्ड टूल के थ्रू होता है। तो उस बिल्ड टूल को हम यहाँ पर Jenkins कह रहे हैं, वो एक फ्रीवेयर बिल्ड टूल है। तो इसको डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप डाउनलोड पेज पे जाएंगे। जब हम डाउनलोड पे गए तो हम इसको डाउनलोड करेंगे। अगर आपको एक सर्विस चाहिए तो आप विंडोज़ के थ्रू डाउनलोड करेंगे यहाँ पर विंडोज़ के लिए, और किसी और एनवायरनमेंट के लिए करना चाहते हैं तो ये क्लिक करेंगे और ये डाउनलोड हो जाएगा। और ऐसे ही अगर आप सिंपल जार चाहते हैं तो यहाँ पर आप जार डाउनलोड कर सकते हैं विंडोज़ की। अब इसके बाद अगर आप जब भी इसे इंस्टॉल करेंगे तो जार तो सिंपल एक कमांड लाइन से चल जाएगी, java हाइफन जार और आपका जार नेम। लेकिन अगर आपको एक पर्टिकुलर फोल्डर में जो हमने वो करी है, वो डाउनलोड्स में हमने जो फाइल डाउनलोड करी है, एमएसआई फाइल को इंस्टॉल करना है, तो आप इसको यहाँ पर एमएसआई फाइल को इंस्टॉल करेंगे, एक नॉर्मल डेस्कटॉप एप्लीकेशन की तरह इंस्टॉल हो जाएगी। और जब आप लोकल होस्ट 8080 पे जाएंगे तो वो Jenkins खुल जाएगा आपका। इनिशियली आपका मे बी वो कुछ और मांगे जिसको हम कहते हैं इनिशियल पासवर्ड। तो यहाँ पर एक फाइल बनती है इनिशियल एडमिन पासवर्ड, जो इनिशियली आपसे मांगेगा, तो आप ये दे सकते हैं। जब आप ये कर देंगे तो उसके बाद हमने जो कमांड लाइन से जैसे maven की जॉब ट्रिगर की थी, तो आप सबसे पहले एक नई जॉब बनाएंगे जिसको आप maven जॉब कहेंगे। आप इसको फ्री स्टाइल जॉब या maven जॉब बना सकते हैं, तो हम यहाँ maven जॉब बनाएंगे। इसके बाद आप अगर चाहे तो एग्जिस्टिंग कॉन्फ़िगरेशन को कॉपी करने के लिए या कॉपी भी कर सकते हैं जॉब। तो यहाँ अगर आप maven, मेरी जो जॉब्स है let's say maven job 2, इससे कॉपी भी कर सकते हैं। तो अभी के लिए हम सिंपल एक maven जॉब बना रहे हैं ताकि मैं आपको बता सकूँ आगे कैसे कॉन्फ़िगर करना है। जब maven जॉब 3 बनाएंगे, मेरे पास पहले से कुछ जॉब्स बनी हुई थी इसलिए मैंने maven जॉब 3 बनाई। और उसके बाद जब आप ऐड करेंगे बिल्ड को, तो आप यहाँ पर अपना एक वेल पाथ दे सकते हैं। तो ये मेरा पाथ हो गया pom डॉट एक्सएमएल का, ये मैंने दे दिया यहाँ पे। और गोल्स या आप इंस्टॉल क्लीन क्या क्या करना चाहते हैं वो दे सकते हैं और आगे भी एडवांस दे सकते हैं, पर अभी के लिए हम इतना दे रहे हैं और सेव कर दे रहे हैं। जब हमने ये कर दिया, उसके बाद हम जाएँगे वापस Jenkins पे और यहाँ पर हम जाएँगे मैनेज Jenkins में और ग्लोबल टूल कॉन्फ़िगरेशन में। यहाँ पर हम maven इंस्टॉलेशन पे जाएँगे और यहाँ पर हम इसे नेम देंगे maven का और यहाँ पर पाथ देंगे maven जो हमारा फोल्डर जहाँ पर है और सेव कर देंगे। तो ऐसे हमने maven को कॉन्फ़िगर कर दिया और उसके पहले, और सॉरी उसके बाद आप Jenkins में जाके अपनी जॉब में जाके maven जॉब थ्री इसको एग्जीक्यूट करेंगे बिल्ड नाउ से। तो जब आप बिल्ड नाउ करेंगे तो आपकी आ, मेरी जॉब्स चल रही है कुछ, तो इसको कैंसिल कर देते हैं, या आप इन्हीं में देख लीजिए जॉब टू में ये मेरी बिल्ड स्टार्ट हो गई है। तो जो मेरी बिल्ड स्टार्ट हो गई इसने सब कुछ डाउनलोड कर रहा है जो भी इसे चाहिए अभी के लिए, और उसके बाद वो कंपाइल करने के बाद टेस्ट केस डाउनलोड करेगा, जैसे यहाँ पर इसने किया था, जैसे हमने यहाँ चलाया था। तो जैसे यहाँ बिल्ड करने लग गया था, ऐसे यहाँ ये बिल्ड शुरू हो गया। और क्योंकि यहाँ पर सारा जार्स वगैरह डाउनलोडेड होती है पॉम से या पहले से ही, क्योंकि आपके लोकल सिस्टम में आप पहले करके रखते हैं, तो यहाँ पर वो सब नहीं होती, तो इसलिए वो ये चेक कर रहा है कि वो है या नहीं है, और उसके बाद डाउनलोड कर रहा है। और जैसे ही यहाँ पर आप बिल्ड करने के बाद यहाँ टेस्ट केस चलते हैं, वैसे ही यहाँ पर टेस्ट केस चलेगा और उसके बाद सक्सेस या फेल या जो भी रिजल्ट होगा वो दिखाई देगा। तो अभी क्योंकि पहले मेरी जॉब्स फेल कराई है मैंने, तो यहाँ रेड आ रहा है। अगर आप सक्सेस कराएँगे तो यहाँ पर मेरा ये वाला ब्राउजर ट्रिगर होने लग गया और ये टेस्ट केस चलने लग गए। तो ऐसे करके पूरे टेस्ट केस एग्जीक्यूट होंगे। ये मेरे लॉग्स दिख रहे हैं यहाँ पर। और इसके अलावा जब मेरी जॉब चल रही है तो मुझे पता चल रहा है कि ये कितनी देर में चली, क्या टाइम हुआ। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपको प्लगइन्स मैनेज करने होते हैं। तो मैनेज Jenkins में जाएँगे और मैनेज प्लगइन्स में जाएँगे, तो जो जो आपको प्लगइन्स देखने हैं, लेट्स से मेरे इंस्टॉल्ड प्लगइन क्या है, मेरा इंस्टॉल्ड प्लगइन में maven भी होगा, तो maven प्लगइन मेरा इंस्टॉल्ड है। ऐसे ही अगर मुझे गिट चाहिए तो गिट मेरा प्लगइन क्या इंस्टॉल्ड है, मेरे पास गिटहब, गिट सोर्स सारा इंस्टॉल्ड है। ऐसी एसवीएन चाहिए तो मेरा एसवीएन इंस्टॉल्ड नहीं है, तो अवेलेबल में जाऊँगा और एसवीएन सर्च करेंगे तो देखेंगे कि वो प्रेजेंट है या नहीं है।
और यहाँ से आप एस का जो प्लगइन चाहते हैं उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। आप चाहे तो विदाउट रीस्टार्ट इंस्टॉल कर सकते हैं और डाउनलोड करके फिर आप चाहते हैं कि Jenkins रीस्टार्ट हो तो वो भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो बेसिकली Jenkins की सर्विस रीस्टार्ट होगी यहाँ पर। इसके अलावा आप अपने क्रेडेंशियल्स को, अपने यूजर्स को पीपल के थ्रू मैनेज कर सकते हैं, यूजर्स ऐड करके या जो भी आपको करना चाहे। मेक श्योर कि आप एडमिन है ये सब कुछ करने के लिए। ऑफकोर्स ये मेरा एडमिन है तो आप और यूजर्स बना सकते हैं और आप कई और तरीके की जॉब्स भी बना सकते हैं। तो अब हम अपनी ये न्यू आइटम हमने देख लिया, पीपल हमने देख लिया, बिल्ड हिस्ट्री में जाते हैं। यहाँ मेरी बिल्ड्स की हिस्ट्री है, कितनी देर लगी, क्या हुआ, ये सारे डिटेल्स आपको दे रहा है। प्रोजेक्ट रिलेशनशिप में अभी कुछ ज़्यादा आएगा नहीं, जो भी आपने प्रोजेक्ट्स कंपेयर कर रहे हो आप दे सकते हैं। चेक फाइल फिंगरप्रिंट, ये अभी के लिए आप इसे छोड़ दीजिए। मैंने Jenkins सारा एडमिन यूजर के लिए है, मोस्टली जो भी ऑपरेशंस होते हैं वो एडमिन के लिए, प्लगइन्स मैनेज करना, सिस्टम कॉन्फ़िगर करना, तो ये अपने आप में ही एक पूरा कंसेप्ट है। ये माई व्यूज, ये हमारी जॉब्स हो गई एक तरीके से। फिर उसके बाद क्रेडेंशियल्स, आप अपने क्रेडेंशियल्स को मैनेज करेंगे। तो अब मैं अपने जॉब में जाता हूँ, उसके बाद मुझे क्या क्या मिलेगा, वर्क स्पेस मिलेगा। ये मेरे सिस्टम का वर्क स्पेस होगा। आप इसको क्लियर करना चाहें, अभी एक बिल्ड नहीं हुआ है तो एक बार मैं जॉब टू में जाता हूँ, सॉरी जॉब टेस्ट में जाते हैं। यहाँ वर्क स्पेस में अभी कोई फाइल नहीं है, अगर यहाँ फाइल डायरेक्टरी होगी तो यहाँ दिखेगी। डिलीट करना चाहते हैं आप इसको डिलीट कर सकते हैं। मॉड्यूल्स में आप जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्या चल रहा है। और उसके अलावा आप कुछ चेंजेस देखना चाहते हैं, कोई चेंजेस नहीं है, पहले कोई चेंजेस नहीं हुए थे, तो ये सब कुछ आपका बता रहा है। और बिल्ड नाउ से बिल्ड होता है। कॉन्फ़िगर में जाएंगे तो यहाँ पर जो भी आप कॉन्फ़िगर करना चाहते हैं सब करेंगे। तो यहाँ पर आपने सोर्स कोड मैनेजमेंट दिया, जनरल दिया और सोर्स कोड मैनेजमेंट दिया। फिर उसके बाद बिल्ड ट्रिगर्स में आप देख सकते हैं पहले मुझे बिल्ड एग्जीक्यूट करने से पहले क्या करना है, बिल्ड में क्या करना है और बाद में क्या करना है। अगर आपको ईमेल नोटिफिकेशन चाहिए तो आप ये ईमेल नोटिफिकेशन डाल सकते हैं। मेक श्योर जो आपकी ईमेल के कॉन्फ़िगरेशन है वो आप अपने मैनेज Jenkins में जाके और वहां पर जो सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन है वहां पर आप दें। तो ऐसे आप जितने भी प्लगइन्स यहाँ करेंगे आप उतने ही देख पाएंगे। जैसे पोस्ट बिल्ड में अभी आपको ये सब दिख रहा है, तो यहाँ पर आप और कोई प्लगइन दिखाएं जाएंगे, जैसे आप फॉर एग्जांपल परफॉर्मेंस रिपोर्ट्स चाहते हैं तो यहाँ जेटीएल के प्लगइन्स भी दिखेंगे अगर आप इंस्टॉल कर लेंगे ऑफकोर्स, ऐसी प्री बिल्ड में भी। तो ये सब कुछ आप कर सकते हैं। तो इसको सेव करके हम बाहर आ गए। तो अभी हम देखेंगे कि हमारा एक प्रोजेक्ट, एक तो ब्राउजर इन्वोक हो गया था, लेकिन एक अभी भी डाउनलोडिंग में चल रहा है।
तो उसके बाद हमने यह देखा कि ये फेलियर्स थे तो ये स्टेटस दिखा रहा है। तो बेसिकली हमें पूरा एनवायरनमेंट मिला हुआ है, हमने पूरा एनवायरनमेंट देख लिया कि Jenkins का कि कैसे हम डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आपके फीचर्स है डिफरेंट डिफरेंट, आपको क्या क्या एग्जीक्यूट करने को मिल रहा है। सिर्फ maven ही नहीं, काफ़ी और तरीके से java को भी एग्जीक्यूट करना, जेडीके को भी सेटअप करना, ये सब भी आप कर सकते हैं। तो ये हो गया Jenkins की बात। हम इसको हमने एक ओवरव्यू लिया है ताकि आगे हम इसमें मान लो कि आपको एक कॉन्टिन्यूस इंटीग्रेशंस का कंसेप्ट होता है जिसमें आप जैसे ही आपका फॉर एग्जांपल गिट में या किसी भी सोर्स कोड मैनेजमेंट टूल में आपका ये ऑपरेशन परफॉर्म होता है तो आपका यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो, आपकी जॉब एग्जीक्यूट हो, जैसे भी आप सीआई परफॉर्म करना चाहते हैं, या फिर आपको पूरा ग्रिड मैनेज करना है, यहाँ पर आपकी डिफरेंट मशीन्स सेटअप हो जाती हैं कि फॉर एग्जांपल अभी मैंने लोकल पे चला रखा है तो आप इन जॉब्स को डिफरेंट मशीन्स पे चलाएं तो उसे ग्रिड सेटअप कहते हैं, जो हमने पहले डिस्कस भी किया था एक लेवल पे। तो ये सब कुछ करने के लिए Jenkins बहुत ही अच्छा बिल्ड टूल है। हडसन करके या और भी बिल्ड टूल्स आते हैं और कुछ पेड बिल्ड टूल्स भी आते हैं, पर Jenkins widely use build tool है। तो अभी के लिए इतना ही, थैंक यू।